यूटूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ भासा सिक्षन की शिद्धान इससे पहले हम तीन शिद्धानतों को देख चुके हैं आज हम देखेंगे क्रियाशीलता का शिद्धान कहता कि बालक सभाव से ही क्रियाशील प्राणी होता है वह कभी भी निस्क्री नहीं पढ़ाते समय अध्यापक प्रस्ण पूछना और चात्रों का उत्तर देना अध्यापक द्वारा बालक को किसी वस्तू तथा मौकिक वर्णन करने के लिए कहना तथा चात्रों को लिखवाना आदी ऐसे साधन है जिनसे कक्षा में क्रियाशीलता बनी रहती और विद्यारत के सायरति भाशा का ज्यान प्राथ्द करने में जल्दी ही निपूंता हासिल कर लेते हैं अर्थाद वालक हमेशा खिर्याशील रहता है व्यकभी भी साथ नहीं बैठ सकता हमेशा कुछ ना कुछ करते वह रहता है तो भासा शिक्षण की शिद्धान में भी क्रियाशीलता क कि शिद्धान द्वारा हमें apply करना होगा पांचवा है अई प्रेणा या रूची का शिद्धान किसी कार को करने के लिए छात्रों को उत्पेरित कर दिया जाये तो वे उस कार को बड़ी निश्ठा और ततपरता और रूची पूर्वक करेंगे हम देखते हैं कि यदि हमने ब पथर को हमें बाहर फेकना है तो वे आनकानी कर देंगे हमारी बात में रूची नहीं लेंगे लेगिन यदि हम इसी बात को कहें थोड़ा बच्चों से कहें कि बच्चों देखते हैं कौन सबसे दूर पथर फेक सकता है तो बालक उत्प्रेरित हो जाएंगे और इस कार को बड़ी रुची और तक्वर्ता से कर देंगे, अर्था शिक्षन कार में उत्प्रेणा या रुची का बहुत महतो होता है। उन्हें अद्यापन कार कराते समय, उत्प्रेरित किया जाए, उनकी विशाय में रुची जागरत की जाए, तो वह भाषा को बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं आगे हम देखते हैं कि उप्युक्त क्रम का शिद्धान तो यह भाषा सिक्षन प्रदान करते समय उप्युक्त क्रम की और विशेज द्यान दिया जाए भासा सिक्षन जो है उसकी दृष्टी से दो बातें बड़ी महत्पूर्ण होती है अर्थ ग्रहेता और दूसरा है भाव या प्रकाशन या अभी व्यक्ति बातें जो है वो महत्पूर्ण है पहला अर्थ ग्रहता और दूसरा भावावी व्यक्ति अर्थ ग्रहता पहली सीड़ी है और भाव प्रकाशन या अभी व्यक्ति दूसरी सीड़ी है छात्रों में अर्थ ग्रहता आए इसके लिए दो बातों का अभ्यास कराना चाहिए अभ्यास के लिए दो बात होनी चाहिए सुनने का अभ्याश होना चाहिए और पढ़ने का अभ्यास होना चाहिए भाव प्रकाशन या अभिर्यक्ति दो प्रकार की हो सकती है एक तो मौखिक भाव अभिर्यक्ति या फिर लिखित रूप से भाव प्रकाशन या अभिर्यक्ति हो सकती है यह दो प्रकार के अभ्यास बच्चों से कराने होते हैं मौकिक अभी रख्ती का भाव प्रकाशन प्रथम सोपान होता है और लिखी ताही रख्ती जो है इसका भाव प्रकाशन दूसरा सोपान कहलाएगा प्रारम में इस बात का विशेश ध्यान रखना चाहिए कि जो लेखनकार है लेखनकार में यदि हम बच्चों से लेखनकार करवाते हैं तो पहले हमें मौखिक कार करवाना चाहिए इसके बाद में लिखवाना चाहिए अर्थात हमें मौखिक पहले इसके बाद में लिखने का कार देना चाहिए यह उप्युक्त क्रम होगा तो दो बाते हमने इसमें देखा, पहला इसमें हमने देखा था कि जो क्रम था हमारा अर्थ ग्राहता का क्रम था, दूसरा भाव प्रकाशन की अई व्यक्ति थी, इसमें अभ्यास की जो बातें की गई थी, अभ्यास में हमने देखा था, सुनने का अभ्यास और पढ़ने का अ सोपान और लिखित अई व्यक्ति या भाव प्रकाशन को हमने दूसरा सोपान माना था मौखी कार पहले करवाया जाए और लिखित कार बाद में करवाया जाए सात्वा है अनुकरण का शिद्धान और यह सिद्धान जो कहता है कि बालक में अनुकरण की प्रवित्ति कितनी त बात का पता हम भली भाती जानते हैं भासा को सीखने में भी यह अनुकरण की प्रवित्ती बड़ी सालक होती है जैसे वर्णमाला को सीखना शब्दों और उसके अर्थों को सीखना पढ़ना एवं लिखना सीखना इन सभी क्रियाओं में अनुकरण की प्रवित्ती काम करती है बच्चे अनुकरण करते हैं कैसे अनुकरण करते हैं जब अध्यापक बोलता है तो उन्हें वो जैसे बोलते हैं उनका अनुकरण करते हैं इस बात का विशेश प्रयास करना चाहिए विद्यालाई के बालकों को अनुकरण ठीक दिशा में प्राप्त हो जो बालक है उनका ठी इसका उच्चारन सुद्ध होना चाहिए तता भाषा वियाकरन सम्मत होनी चाहिए कभी-कभी ऐसे लोगों द्वारा भाषन करवाने चाहिए जो भाषा के पंडित होते हैं अर्था जो विद्वान व्यक्ति है, ऐसे लोगों को विद्याला में बुलाकर उनके भाषाण बच्चों को सुनवाने चाहीए, उनकी जो बाते हैं वो किस प्रकार से भाषा का प्रियोग कर रहे हैं बच्चों को सम्झाना चाहीए, और अध्यापक को आदर्स प्रस्तुत क करना चाहिए उच्छारण सुद्ध करना चाहिए तब ही वह है भासा सिख्षण बच्चों को निपूनता प्रदान करतकता है सिख्षण महवाक किया सिख्षण सूत्र यह है आठवा शिद्धान्त है और सिख्षण सूत्र या सिख्षण महवाक में आप जानते हैं कि सिध्धान्द वताएगा है कच्छा ध्यापक भी उन सिध्धान्टों को अपनाए ऐसे महवाक्यों या सिध्धान्टों का शंग्रय सरप्रथम हर्वर्ट इस्पेंसनर ने किया है कालांतर में और भी महवाक्या सिख्षन सूत्र इनके साथ जुड़ गया है जिने हम सिख्ष सिध्धान्टों को हम देखते हैं वह सब सिख्षन सिध्धान्ट के अंतरगात आते हैं इन्हें हम सिख्षन महवाक्या सिख्षन सूत्र भी कहते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो हमारी वेबसाइट www.sircalar.info सर्च करें यह चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक दोस्तों तक जानकारी पहुंचाएं